तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। तो इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं बजाज पल्सर की ही दो काफ़ी बेस्ट बाइक 125 सीसी सेगमेंट की। एक है Pulsar 125 और दूसरी है Ns 125। तो दोनों बाइक में जो है काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता है कि कौन सी बाइक हमें परचेस करनी चाहिए, क्योंकि दोनों ही बाइक जो है काफ़ी बेटर बाइक है, दोनों ही बाइक में काफ़ी कुछ बेटर मिल जाता है। तो उस वजह से जो है कन्फ्यूजन हो जाता है कि कौन सी परचेस करनी चाहिए। तो वो कन्फ्यूजन आपका इस वीडियो को देखने के बाद कुछ परसेंट तो क्लियर हो ही जाएगा। तो इस वीडियो में बाइक में आपको क्या फीचर्स मिलते हैं, दोनों की क्या प्राइस है, माइलेज वगैरह और काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उनके ऊपर हम बात करने वाले हैं, जिससे आपके लिए काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा कि आपको कौन सी बाइक परचेस करनी चाहिए या फिर आपके लिए कौन सी बाइक बेस्ट है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी टाइम पास के। तो यार सबसे पहले जैसा कि स्क्रीन पे आप दोनों ही बाइक का लुक देख सकते हैं, यहाँ पर जो है Pulsar 125 का अब आपको जो है लुक पहले से बेटर मिल जाता है। अब आपको जो है कार्बन एडिशन में सेम जैसा Pulsar 150 में ग्राफिक्स वगैरह टोटल लुक तो पहले से ही Pulsar 150 जैसा ही मिलता है, लेकिन अब जो है ग्राफिक्स वगैरह बिल्कुल आपको Pulsar 150 जैसे Pulsar 125 में मिल जाता है। लुक जो है आपको लगभग सेम ही मिल जाता है। तो Pulsar 125 का लुक जो है अब पहले से ज़्यादा अट्रैक्टिव मिल जाता है, लेकिन कंपेयर करें हम एनएस से तो Ns 125 जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लुकिंग बाइक है। तो अगर आपको स्पोर्टी लुक वाली बाइक चाहिए तो आपको पता है कि अब आपको किसको चूज़ करना है। बाकी दोनों ही बाइक का लुक काफ़ी बेटर है, जैसा कि स्क्रीन पे आप देख ही सकते हैं। प्राइस की बात करें तो Ns 125 की हमारे यहाँ पर जो है 1,22,000 के आसपास ऑन रोड प्राइस देखने को मिल जाती है और Pulsar 125 की 1,13,000 के आसपास प्राइस देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर जो है आपको टेन टू एलेवन थाउजेंड के आसपास प्राइस डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो जैसा कि दोनों ही बाइक का आप फ्रंट लुक देख सकते हैं, दोनों ही बाइक में आपको हेलोजन हेडलाइट मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर जो है एनएस का स्पोर्टी लुक होने की वजह से फ्रंट लुक थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगता है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा यानी कि ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। बाकी यहाँ पर टेल लाइट दोनों ही बाइक में आपको एलईडी मिल जाती है, यहाँ पर आपको इंडिकेटर्स हेलोजन में मिल जाते हैं। मीटर कंसोल की अगर हम बात करें तो मीटर कंसोल यहाँ पर जो है दोनों ही बाइक में एनालॉग प्लस डिजिटल मीटर मिल जाता है। Pulsar 125 में आपको जो है पहले जैसा फीचर्स मिलते थे, एनालॉग प्लस डिजिटल मीटर में कुछ आपको बेसिक फीचर्स मिल जाते हैं, वो अब भी वैसे ही मिलते हैं। और आपको Ns 125 में भी जो है फीचर्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा, लेकिन जो है आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स इसके analogue plus digital meter console में देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पर टाइम वगैरह आपको कुछ ऐसे एक्स्ट्रा थोड़े बहुत फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। तो इंजन की अगर हम बात करें तो इंजन जो है Pulsar 125 में मिलता है 124.4 सीसी का 4 stroke 2 valve twin spark BS6 compliant DTSI engine यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, जिससे पावर मिलती है 11.8 PS की 8500 RPM पर। टॉर्क यहाँ पर मिलता है 10.8 NM का 6500 RPM पर।
और Ns 125 के इंजन की अगर बात करें तो यहाँ पर जो है 124.45 सीसी का four stroke S O H C four valve air cooled BS6 compliant D T S I engine यहाँ पर मिल जाता है, जिससे पावर मिलती है 11.99 PS 8500 RPM पर और टॉर्क यहाँ पर आपको मिल जाता है 11 न्यूट्रोमीटर का 7000 RPM पर। फ्यूल टैंक कैपेसिटी का अगर बात करें तो Ns 125 में 12 लीटर और Pulsar 125 में यहाँ पर आपको 11.5 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। बाकी दोनों ही बाइक में जो आपको काफ़ी सही मस्कुलर जो है पेट्रोल टैंक मिल जाता है। पेट्रोल टैंक का डिज़ाइन यहाँ पर आपको जो है काफ़ी सही अट्रैक्टिव और मस्कुलर मिल जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख ही सकते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करें तो जो है Pulsar 125 में 165 mm का और Ns 125 में 179 mm का जो है यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। वेट की अगर हम बात करें तो वेट जो है Pulsar 125 में 140 टू 140 केजी के आसपास देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको जो है सिंगल सीट और स्प्लिट सीट जो है ऑप्शन मिल जाता है। दोनों में आपको जो है थोड़े बहुत डिफरेंस देखने को मिल जाते हैं, तो उस वजह से आपको यहाँ पर वेट में भी एक दो किलो का जो है डिफरेंस देखने को मिल जाता है। अब Ns 125 में यहाँ पर आपको वेट मिल जाता है 144 केजी। तो सीट हाइट की अगर हम बात करें तो Pulsar 125 में 790 mm सीट हाइट और Ns 125 में 805 mm की सीट हाइट देखने को मिल जाती है। तो सीट हाइट भी यहाँ पर आपको जो है ज़्यादा Ns 125 की मिल जाती है। तो शॉर्ट राइडर्स के लिए जो है Ns 125 में थोड़ी सी थोड़ी सी क्या ज़्यादा भी दिक्कत हो सकती है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख ही सकते हैं, यहाँ पर आपको दोनों ही बाइक में सेल्फ स्टार्ट के साथ साथ किक स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि काफ़ी बेटर पॉइंट है। तो ब्रेकिंग की अगर हम बात करें तो दोनों ही बाइक में आपको कॉम्बी ब्रेक सिस्टम मिल जाता है। अगर रियर ब्रेक हम प्रेस करते हैं तो फ्रंट का भी अप्लाई हो जाता है। तो माइलेज यहाँ पर आपको दोनों ही बाइक में जो है 50 टू 60 के आसपास मिल सकता है। यहाँ पर अब आप जो है बेटर माइलेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अब आपको जो है बजाज की बाइक्स में पहले से ज़्यादा बेटर रिफाइंड इंजन देखने को मिल जाता है। टायर साइज़ की अगर हम बात करें तो आपको दोनों ही बाइक में फ्रंट में 80 बाई हंड्रेड और रियर में 100 by 90 17 inches alloy wheel के साथ यहाँ पर आपको दोनों ही बाइक में ट्यूबलेस टायर्स मिल जाते हैं। तो सस्पेंशन यहाँ पर आपको फ्रंट में सेम ही देखने को मिल जाएगा। दोनों ही बाइक में आपको फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है और रियर में आपको यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिल जाता है। Pulsar 125 में यहाँ पर आपको नाइट्रॉक्स सस्पेंशन मिल जाते हैं, ट्विन गैस शॉक ऑब्जर्वर और यहाँ पर आपको Ns 125 में मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। मेंटेनेंस यहाँ पर आपको Ns 125 में थोड़ा सा एक्स्ट्रा मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर आपको जो है ओपन चैन वगैरह ये सब देखने को मिल जाता है, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपका खर्चा Ns 125 करा सकती है। तो जैसा कि आपको दोनों ही बाइक के बारे में काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है, जिससे आपको पता चल गया होगा कि दोनों ही बाइक में आपको काफ़ी कुछ डिफरेंट देखने को मिल जाता है। दोनों ही बाइक में आपको जो है 5 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है, 1 down 4 up, side stand, engine cut off, safety feature भी आपको यहाँ पर दोनों ही बाइक में मिल जाता है। अगर बाइक का स्टैंड नीचे है, बाइक गियर में है तो बाइक जो है स्टार्ट नहीं होती। तो यार Pulsar 125 जो बाइक है Pulsar 125 BS6 वो काफ़ी ज़्यादा बेटर है, लेकिन यहाँ पर आपको जो है Ns 125 में स्पोर्टी लुक मिल जाता है। मीटर में आपको जो है कुछ थोड़े बहुत एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। पावर वगैरह ज़्यादा होने की वजह से आपको better performance Ns 125 bike से मिलने वाला है। और यहाँ पर आपको जो है ज़्यादा अट्रैक्टिव, यहाँ पर आपको जो है जैसे कि स्पोर्टी लुक, मैंने पहले भी कहा कि यहाँ पर आपको जो है स्पोर्टी लुक मिल जाता है, स्क्रीन पे भी आप देख सकते हैं। तो ज़्यादा अट्रैक्टिव और इम्प्रेसिव जो लुक है वो ऑब्वियसली आपको Ns 125 से ही मिलता है। तो यहाँ पर फैमिली यूज़ के लिए या फिर कॉलेज गोइंग स्टूडेंट के लिए भी एक बेटर ऑप्शन हो जाता है Pulsar 125। और अगर आपको स्पोर्टी फील देने वाली एक गुड लुकिंग बाइक चाहिए तो यहाँ पर आपके लिए Ns 125 काफ़ी ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। तो कमेंट करके आप ये ज़रूर बताना कि दोनों में से कौन सी बाइक आपको बेस्ट लगी, कौन से आप परचेस करना चाहेंगे। तो इस कंपैरिजन वीडियो से अगर आपको कुछ हेल्प हो जाती है, आपको वीडियो अच्छा लगता है, पसंद आता है, तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर से कर देना। चैनल पे अगर आप नए हैं और आपको बाइक से रिलेटेड वीडियोस देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। बाकी जल्द मिलेंगे किसी और वीडियो में। वीडियो के यहाँ तक ध्यान से देखने के लिए thank you so much, love you guys.